सो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं morning glory का flower और नर्सिस का flower तो सबसे पहले हम morning glory का flower बनाएंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम एक old shape बना लिख एस अ और फिर इसमें center select कर हमें एक line खीच देनी है और फिर हमें इसके नीचे वाला जो पार्ट होता है यह एक फ़नेल शेप फ़लावर होता है तो इसका हम नीचे वाला फ़नेल शेप जो है वो बना लेते हैं अब इसका सेंटर बना लेते हैं यह हो गया है इसका सेंटर और यहीं से हम अभी फ़लावर को थोड़ा थोड़ा ड्राव करना स्टार्ट कर देते हैं इसके अंदर भी हमें एक छोटा ओल शेप बनाने हैं कि एक फ़नेल शेप ही होता है तो इसके बाद जो इसके नीचे का पार्ट है इसे हम बरान लेते हैं तो इसके नीचे के पार्ट बेमी इस तरह से अब फ़लावर को अटेच करता हुआ इसका बोटम अब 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 फिर हम इसका जो है आउटर पार्ट भी बना लेते हैं कुछ इस तरह से और इसे हम इस तरह से कनेट कर लेते हैं इसमें थोड़े से काटे होते हैं तो वह भी हम बना लेते हैं काटे मतलब यह वेलवेट सा होता है है अब से भं शेडिंग कर देते हैं कि अब चाहिए तो अब भी नेक्स्ट हम बनाएंगे नर्सियस फ्लावर तो इसके लिए भी हमें कोवल शेप बनाना है लेकिन कुछ इस तरह से इसके बाद हमें से सेंटर में से एक लाइन खीज देनी है इस तरह से और अभी इससी सेंटर से हम इस तरह से एक शेप बना लेते हैं कि अबर भी हमें पोल शेप बना लेना इस तरह कि का अब कि इसके बाद हम इसके पेटल्स बनाना स्टार्ट कर देते हैं आफ म grow शेफ हमिंदे रेना आचल से बनांना स्टार्छी में आ कि रंग अ कि sushi we आचल सेंटर हम इसे जन्ली प्लशाबब्त बनाना लेते हम पप्ल्च भिस्ची में जुड़ते हम उनला ब Land इसके उपर जो पार्ट है उसे हम इस तरह से बना लेते हैं और अब हम इसके जो टैनी होते हैं वो बना लेते हैं तो अब यह मोनो कोट फैमिली से है तो इसका जो पता है वो काफी सिंपल होता है इस तरगे का जैसे गन्य कवगेरे पत्ते होते हैं इस तरगे का होता है तब हम इसे थोड़ा शेडिंग कर देते हैं कर दो इसे हैं वो अ कर दोाटीं से थोड़ा गक हुआ से थोड़ाई आर जला इसका ग्ड़ार वो कईते कर दोड सोच्थ ढाता है तो यह हो गया तेयर हमाना नर्सिस का फ्लावर तेयर तो अभी नेक्स्ट हम बनने वाले है पैंसिस का फ्लावर तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें एक राउंड शेप बना लेना है कि आप इसे कंपस्ट बना सकते हो कोई बर्मल में इसके बाद में एक डाउएमेटर खीच देती हूं और उसका 1 सेंटर ले लेती हूं कि और सेंटर से ठोड़ा नीचे हम एक क्रॉस बना देंगे और क्रॉस से हम एक इस तरह का हाफ सरकल बना लेतें दोनों तरफ पिर क्रॉस के नीचे से हमें इस तरह का एक शेप बन लिए हैं और इसके बाद हमें उपर से ही इस तरह का हाफ सर्कल में इस तरह का शेप बन लिए यह हम पेटल्स बना रहे हैं इसके फ्लावर के तो इसके बाद हम इसकी नीचे वाली टेहनी भी बना देते हैं और इसका पत्ता भी इसके बाद जो इसके तीन पेटल्स होते हैं वो अलग कलर के होते हैं और एक जो यह वाला पत्ता होता है वो अलग कलर का होता है तो इसे हम थोड़ा सा अलग वाला शेप मतलब इस तरह से होता है वो कि यह हो गया हमारा पैनिस का फूद तयार हो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आती है तो उन्हें लाइक और शेयर करना मत भूले और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को तबाईए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक यू